नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and MPPSC with KK. और जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उन्हें मैं बताना चाहूँगा कि हम लोग डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं मध्य प्रदेश दैनिक CRURENT AFFAIRS। और आज है 6 जुलाई 2020 और हम लोग डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश दैनिक CRURENT AFFAIRS। इसमें काफ़ी कुछ है। और एक और इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा, जो लोग इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको डेली बेसिस पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं बिना समय गंवाए हुए आज के CRURENT AFFAIRS की। हमारा पहला क्वेश्चन है, इंतजार आपका अभियान मध्य प्रदेश के किस विभाग द्वारा शुरू किया गया है? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग, मध्य प्रदेश राजस्व विभाग, मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग और मध्य प्रदेश लोक निर्माण विभाग। इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग। जी हाँ, मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा शुरू किया गया है अभियान इंतजार आपका अभियान। इस अभियान के अंतर्गत क्या किया जाएगा हम लोग देखते हैं, डीपली डिस्कस करते हैं यहाँ पर। तो मध्य प्रदेश के जो टूरिज्म विभाग है उसके द्वारा शुरू किया गया है ये। इसके अंतर्गत है क्या क्या देखिए आप, टूरिस्टों को मध्य प्रदेश के पर्यटक स्थलों पर आमंत्रित करने हेतु मध्य प्रदेश टूरिज्म विभाग ने शुरू किया इंतजार आपका टैगलाइन। यह टैगलाइन है, इसका प्रयोग कहां पर किया जाएगा? इस टैगलाइन का प्रयोग पर्यटन विभाग की सोशल मीडिया साइट्स जैसे कि Twitter, Telegram and other, Instagram पर, फेसबुक पर इसका प्रयोग किया जाएगा पर्यटन विभाग द्वारा, जो भी पर्यटक हैं उनको आकर्षित करने के लिए इंतजार आपका। इसके बाद आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तेईस सौ अंठावन करोड़ की सांवेर सिंचाई परियोजना का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? आपके ऑप्शन है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, नरोत्तम मिश्रा, मुख्य सचिव या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा यह सांवेर जो सिंचाई परियोजना है इसका उद्घाटन किया गया है। यह सिंचाई योजना काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है। तो जैसा कि आपको मालूम है इस सिंचाई योजना की लागत क्या है, तेईस सौ अंठावन करोड़। इसका नाम है सांवेर सिंचाई परियोजना जो कि शुरू की गई है मध्य प्रदेश में। और इसको शुरू किसने किया है? जैसा कि हमने देखा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसे शुरू किया है। इसके अंतर्गत क्या-क्या किया जाएगा वो भी हम यहाँ पर देखते हैं। जैसा कि काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, यह एक माइक्रो सिंचाई परियोजना है। इसके अंतर्गत दो सौ बहत्तर ग्रामों की अस्सी हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी। कितने ग्रामों की? दो सौ बहत्तर ग्रामों की। और इससे पेयजल के लिए भी जल उपलब्ध होगा, अर्थात यह सिंचाई के साथ साथ पेयजल के लिए भी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है सांवेर सिंचाई परियोजना। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। कोरोना रैंकिंग में मध्य प्रदेश देश में किस नंबर पर आ गया है? जी हाँ, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके ऑप्शन है पंद्रहवां नंबर पर, दूसरे नंबर पर, चौथे नंबर पर या दसवें नंबर पर। इसका राइट आंसर है पंद्रहवें नंबर पर। जी हाँ, मध्य प्रदेश कोरोना रैंकिंग में देश में आ गया है पंद्रहवें नंबर पर। यह काफी अधिक प्रोत्साहित करने वाली न्यूज है, काफी अधिक खुशखबरी की न्यूज है, क्योंकि जब कोरोना संक्रमण शुरू हुआ था तो मध्य प्रदेश इसमें कब लगभग सेकंड नंबर पर आ गया था। जी हाँ, ये काफ़ी दुखद खबर थी और अब ये पंद्रहवें नंबर पर आ गया है, तो ये काफ़ी ज़्यादा खुश करने वाली खबर है। इससे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के सार्थक कदमों के बारे में जानकारी मिलती है, किस तरीके से उन्होंने सार्थक कदम उठाए। जैसा कि हम लोग हर CURRENT AFFAIRS में करते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया है हमारा उद्देश्य केवल आपको CURRENT AFFAIRS दिखाना नहीं बल्कि CURRENT AFFAIRS आपको रटाना है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी प्रकार के नोट्स वगैरह पर आपको डिपेंड ना रहना पड़े। हमारा उद्देश्य है कि आपको करंट आपके दिमाग में बिठा दिया जाए। तो देखते हैं कुछ कोरोना महामारी से संबंधित काफ़ी कदम उठाए गए हैं मध्य प्रदेश में और काफ़ी सारे CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम। प्रदेश में वर्तमान में लगभग कितनी कोविड नाइन्टीन लैब कार्यरत हैं? ट्वेंटी सेवेंथ कोविड नाइन्टीन लैब कार्यरत हैं, आप यहाँ पर देखिए। और पर डे की कैपेसिटी क्या है टेस्टिंग की? तो नौ हज़ार पर डे की कैपेसिटी है टेस्टिंग की। और काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा शुरू की गई एक योजना है किल कोरोना अभियान, यह कब शुरू किया गया था? एक July दो हज़ार बीस को यह शुरू किया गया था। और यह शुरू कहाँ से किया गया था? यह शुरू किया गया था भोपाल से शुरू किया गया था। इसके उपरांत यह प्रदेश के सभी जिलों तक पहुंचेगा। सेकंड, इसके अंदर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किल कोरोना अभियान के अंतर्गत एक दिन में कितने टेस्ट करने हैं? तो एक दिन में करने हैं लगभग लगभग पंद्रह से सोलह हजार test. And second important question from the kill corona अभियान, लगभग एक तारीख से पंद्रह तारीख तक कितने टेस्ट होने हैं इसके अंतर्गत? ढाई लाख से तीन लाख टेस्ट इसके अंतर्गत किए जाएंगे। किसके अंतर्गत? किल कोरोना अभियान के अंतर्गत। चलिए आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रोजगार हेतु पोर्टल से, जो रोजगार सेतु पोर्टल है, यहाँ पर एक गलत टाइप हो गया है, ये हेतु नहीं, ये यहाँ पर आपका सेतु पोर्टल है जो रोजगार हेतु बनाया गया था प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए। जैसा कि सभी को मालूम है, काफ़ी बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूरों का पलायन हुआ है लॉकडाउन के समय में, कोरोना महामारी के समय में। तो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा रोजगार सेतु पोर्टल शुरू किया गया है, जिस पर क्या किया जाएगा, नियोक्ता जिसे जॉब देना है और प्राप्तकर्ता जैसे कि प्रवासी मजदूर वह रजिस्टर करा सकते हैं तथा उन्हें रोजगार दिया जाएगा। तो इसके अंतर्गत कितने प्रवासी मजदूरों को रोजगार दिया गया है? तो आपका राइट आंसर है लगभग सोलह हजार प्रवासी मजदूरों को रोजगार दिया जा चुका है और यह लक्ष्य है कि अगले कुछ महीनों में, हफ्तों में बीस हजार के ऊपर लोगों को इसके अंतर्गत रोजगार दिया जा सके। चलिए देखते हैं रोजगार से संबंधित काफ़ी अधिक कदम उठाए गए हैं मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा विगत कुछ दिनों में, उनका हम रिवाइज करते हैं। मैंने करंट अफेयर्स में भी ये कई बार डिस्कस किए हैं। श्रमिकों को उनके कौशल के आधार पर रोजगार दिया जाएगा। किसके आधार पर? स्किल के आधार पर। और एक और इंपॉर्टेंट यहां से क्वेश्चन बनता है कि स्किल सर्वे कराने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? जी हाँ, मध्य प्रदेश बना है। हमने कल के करंट अफेयर्स में देखा था। उपलब्ध कराने के लिए नियोक्ता, नियोक्ता जैसा कि मैंने आपको बताया जिन्हें जॉब देना है को भी पोर्टल से जोड़ा गया है। अब इस पोर्टल पर अब तक कितने नियोक्ता जुड़ चुके हैं? अब तक सोलह हजार इकतालीस प्रवासी श्रमिक इस पर जुड़ चुके हैं और इनके अनुरूप उनको रोजगार प्राप्त किया गया है। जी हाँ, इस पर लगभग सोलह हजार इकतालीस जो प्रवासी मजदूर उनको रोजगार भी दिया गया है और रोजगार पोर्टल पर प्रवासी श्रमिकों के साथ ही नियोक्ता अर्थात नियोक्ता या कोई संस्था जो रोजगार देना चाहती है ने भी पंजीयन कराया है। पोर्टल पर पंजीकृत नियोक्ताओं की संख्या काफ़ी अद्वितीय है, लगभग पच्चीस हज़ार दो सौ सैंतालीस हो चुकी है और जिनके द्वारा उनतीस हज़ार एक सौ सत्तर रिक्तियां प्रवासी श्रमिकों के लिए खोली गई हैं। यानी ये काफ़ी अच्छा प्रयास है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा प्रवासी श्रमिकों के लिए, जिसके द्वारा उनको रोजगार की प्राप्ति हुई है और काफ़ी मदद मिलेगी प्रवासी श्रमिकों को इस कोरोना महामारी के समय में जब उनका रोजगार छिन गया है। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जैसा कि हम लोग डेली बेसिस पर पूछते हैं आपसे सवाल और आप लोगों से मेरी विनम्र निवेदन है कि आप जरूर इसका आंसर दीजिए। अगर आप इसका आंसर देते हैं तो आप ही का इसमें भला है। कल का हमारा क्वेश्चन था मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है। काफ़ी अधिक लोगों ने बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया और काफ़ी लोगों ने इसका सही आंसर दिया। जी हाँ, उमा भारती जी इसकी प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। काफ़ी अच्छा जवाब दिया आपने। चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश विधानसभा से रिलेटिव एक और अगेन क्वेश्चन। प्लीज़ मेरे आप लोगों से अगेन हम्बल रिक्वेस्ट है, आप जरूर कमेंट बॉक्स में जाकर इसका आंसर दें। तो मध्य प्रदेश में कितनी विधानसभा सीटें हैं वर्तमान में, आपको उनका आंसर देना है। प्लीज़ आप उसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इससे आप ही को बेनिफिट होगा। चलिए आते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन पर। जैसा कि सभी को मालूम है, हम लोग डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं मध्य प्रदेश स्टैटिक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसमें हम लोग आज देखते हैं महात्मा गांधी राष्ट्रीय सम्मान। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे, महात्मा गांधी सम्मान का हम लोग यहाँ पर जिक्र करने वाले हैं। तो इस सम्मान की स्थापना कब हुई थी, इसका क्या महत्व है, वो सब हम इसके अंदर देखेंगे। तो इसकी स्थापना हुई थी 1995 में। पुरस्कार की राशि क्या है, काफ़ी अधिक राशि है, मध्य प्रदेश की सबसे अधिक राशि इसी पुरस्कार की है, दस लाख। योगदान किसके लिए यह दिया जाता है, तो गांधीवादी विचार दर्शन के लिए संस्थाओं को यह दिया जाता है। सेकंड हमारा है राष्ट्रीय कबीर सम्मान, इसके इसकी स्थापना कब की गई थी? 1986 में की गई थी इसकी स्थापना और इसकी पुरस्कार राशि है तीन लाख रुपए। और यह कब दिया जाता है? भारतीय भाषा एवं कविता के क्षेत्र में योगदान के लिए यह दिया जाता है। महात्मा गांधी की स्थापना कब हुई थी? 1995 में। राशि कितनी है? लगभग 10 लाख रुपए। तो इसी के साथ हमारा आज का करंट अफेयर्स खत्म होता है। दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और शेयर अवश्य करिए, क्योंकि अधिक से अधिक लोगों तक आप शेयर करेंगे इससे हमारा भी मनोबल बढ़ेगा और अधिक से अधिक संख्या में आप देखें और हमारे साथ इन्वॉल्व हों, आंसर दें इन सब चीज़ों के जो हम आपसे पूछते हैं। Thank you so much for watching this video. बने रहिए हमारे साथ target for IAS and MPPSC with KK. Thank you so much.